नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम gyaneshwar है और आपने देखना शुरू किया है लाइव सिटीज का विशेष कार्यक्रम सुबह की चाय। देखिए, सुबह की चाय में आज हम चर्चा करेंगे बिहार में Loksabha chunav की और चर्चा करेंगे उम्मीदवारों की। देखिए, ये सच है कि बिहार में सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी आरजेडी है, lalu yadav Tejashwi Yadav की पार्टी। सबसे अधिक विधायक भी इनके पास है। लेकिन आपको हम ये बताएं कि इनके पास उम्मीदवारों की कमी है, कमी हो गई है जब से nitish kumar एनडीए में चले गए, बीजेपी के साथ चले गए, उम्मीदवारों का अकाल दिख रहा है और समय इतना कम है, साथ में congress पार्टी के लिए भी संकट है। देखिए, एनडीए में उम्मीदवारों की कमी नहीं है, वहां तो 40 में 39 जीते ही हुए हैं। वहां जो नए हैं उन्हें तो बस इस बात की उम्मीद है कि किसी का टिकट कट जाए, किसी की सीट बदल जाए तो मेरी बारी आएगी। और जब ऐसी बारी आएगी तब आप दल बदल भी देख पाएंगे कि एनडीए के कई नेता जिन्हें टिकट से वंचित किया गया या जिन्हें टिकट नहीं मिला वे महागठबंधन की ओर जा रहे हैं। लेकिन जब चुनाव बिल्कुल करीब आता जा रहा है, हमने महागठबंधन के नेताओं से बातचीत की और 15 लोकसभा क्षेत्र तो चिन्हित कर लिए गए हैं 40 में, जहां कोई मजबूत उम्मीदवार नहीं दिख रहा है आज की तारीख में। तो उम्मीदवार आएंगे कहां से? देखिए, हम शुरुआत करते हैं पटना साहिब से। पटना साहिब भाजपा की परंपरागत सीट है। हाल यह है 2024 का कि आरजेडी इस सीट को जबरिया congress को देना चाहती है। congress ही लड़ती रही है, लेकिन congress इस सीट से मुक्ति पाना चाहती है, निजात चाहती है, क्योंकि माना यह जाता है कि पटना साहिब की सीट पर भाजपा ही जीतेगी। हमने पुराने चुनाव देखे हैं और कई ऐसे उम्मीदवारों को देखा है, congress के उम्मीदवार, जो इस बात की गारंटी के साथ पटना साहिब का चुनाव लड़ते हैं कि एक पैसा भी हम अपने घर से खर्च नहीं करेंगे, जो खर्च करना होगा पार्टी खर्च करेगी। तो पटना साहिब कौन लड़े? congress लड़े तो congress के पास उम्मीदवार कौन? congress को भी उम्मीदवार नहीं दिख रहा है। अंतिम में टोपी किसे पहना देंगे यह दूसरी बात है, क्योंकि कोई ना कोई तो चुनाव लड़ेगा ही लड़ेगा। तो पटना साहिब की स्थिति यह है। अब चलिए नालंदा। देखिए, यदि nitish kumar जेडीयू में होते, महागठबंधन में होते, तो नालंदा के बारे में सोचने की जरूरत ही नहीं थी। लेकिन nitish kumar चले गए एनडीए में, नालंदा ऐसे ही टफ सीट रही है, जिधर nitish kumar रहते हैं उधर ही नालंदा को जीत मिलती है, नालंदा में जीत मिलती है। सिर्फ 2014 का इतिहास ये है कि वहां लोजपा के उम्मीदवार डॉक्टर सत्यानंद शर्मा ने बहुत कड़ी टक्कर दी थी, लेकिन अब लोजपा भी एनडीए में ही है। 2019 का हाल ऐसा था कि वहां उम्मीदवार ही नहीं मिल रहा था। आरजेडी ने यह सीट हम पार्टी के खाते में डाल दी थी और हम पार्टी ने भी एक उम्मीदवार इंपोर्ट किया था जिसकी बहुत पहचान नहीं थी, अशोक आजाद। तो नालंदा में इस बार कौन लड़ेगा? और देखिए नालंदा में कौन लड़ेगा यह बड़ा सवाल है। यह बड़ा सवाल जेडीयू के भीतर भी है, क्योंकि जेडीयू के भीतर इस बात की चर्चा है कि लगातार दो बार से जीत रहे कौशलेंद्र कुमार का टिकट कट सकता है। अब यह टिकट किसे मिलेगा? मनीष वर्मा की चर्चा होती है, राजीव रंजन प्रसाद की चर्चा होती है, यह समझने की बात है। लेकिन महागठबंधन में नालंदा से लड़ने वाला उम्मीदवार कोई दिख नहीं रहा है, यह सच्ची बात है। अब नालंदा से आगे चलिए मुंगेर। मुंगेर वैसी सीट जहां ललन सिंह है। ललन सिंह के खिलाफ लड़ना ऐसे भी बहुत ही चुनौतीपूर्ण माना जाता है और अब तो वे एनडीए में nitish kumar के साथ हैं। तो ललन सिंह के खिलाफ उम्मीदवार कौन? जब ललन सिंह महागठबंधन में थे, जेडीयू महागठबंधन में था, तब भी बड़े-बड़े उनके खिलाफ लड़ने को तैयार नहीं हो रहे थे। जो कुछ तैयारी कर रहे थे या जिनके बारे में कहा जाता था कि वे संभावित उम्मीदवार हो सकते हैं बीजेपी की ओर से, तो अब उन्हें लड़ना नहीं है। 2014 में अनंत सिंह की पत्नी नीलम देवी को उतारा गया था congress के टिकट पर, लेकिन इस बार नीलम देवी चुनाव लड़ेंगी ही इस बात की गारंटी नहीं है। आरजेडी की विधायक है। वैसे भी इस बात को समझिए कि आरजेडी हो, बीजेपी हो या जेडीयू हो, अपने विधायकों को लोकसभा चुनाव में नहीं लड़ा सकती है अधिक संख्या में, क्योंकि जैसे ही लोकसभा में लड़ाएगी जीत मिलेगी, विधानसभा में रिक्ति आएगी और सरकार का जो गणित है वह गडमड होगा और फिर ऐसा न हो कि कुछ खेला हो जाए। ठीक है, आरजेडी भी नहीं चाहेगा कि हम भले विपक्ष में बैठे हैं लेकिन हम सत्ता के करीब न दिखते रहें। तो मुंगेर, मुंगेर के बारे में यह भी खबर है कि जिस दिन बिहार में एनडीए की सरकार बनी, जो अनंत सिंह हैं उनके समर्थकों ने आतिशबाजी की।
सोशल मीडिया हैंडल एक्स पर नीलम देवी की एक तस्वीर वायरल हो गई कि वो मुख्यमंत्री को गुलदस्ता दे रही हैं। अब यह तस्वीर पुरानी है, नई है, यह समझने की बात है। चलिए पटना साहिब की बात कर ली, नालंदा की बात कर ली, मुंगेर की बात कर ली, काराकाट की बात करते हैं। काराकाट में उपेंद्र कुशवाहा के खिलाफ किसे लड़ाएंगे? उपेंद्र कुशवाहा ही तो 2019 में महागठबंधन के उम्मीदवार थे। तो क्या इस बात की उम्मीद की जाएगी कि उपेंद्र कुशवाहा यदि एनडीए के उम्मीदवार होंगे तो महाबली सिंह इधर चले आएंगे जो मौजूदा सांसद हैं? देखिए, काराकाट से पहले कांति सिंह लड़ती रही हैं, लेकिन इतनी उम्र हो गई है, आखिर कब तक लड़ेंगी और उन पर आरजेडी कब तक दांव लगाएगा? तो काराकाट में भी उम्मीदवार का संकट है। अब देखिए बक्सर, बक्सर में जगदानंद लड़ते रहे हैं, बिहार प्रदेश आरजेडी के अध्यक्ष, लेकिन क्या इस बार फिर जगदानंद को मौका मिलेगा? उम्मीदें कम दिखती है। हमने महागठबंधन के भीतर जब बात करने की कोशिश की, बात कर रहे थे, तो मालूम हुआ कि नेतृत्व तो अभी इसी संकट में है कि बक्सर में जहां बीजेपी किसी ब्राह्मण को लड़ाती है, यहां किसी राजपूत को लड़ाएं, किसी ब्राह्मण को लड़ाएं या फिर किसी यादव को लड़ाएं। लेकिन यादव कहां कहां लड़ाएंगे? पाटलिपुत्रा भी लड़ाएंगे, आरा भी लड़ाएंगे और बक्सर भी लड़ाएंगे। यह संभव नहीं हो पाएगा। और वैसे भी यदि यह संभव नहीं होता है तो ददन यादव यहां आरजेडी की परेशानी बढ़ाने को तैयार ही बैठे रहते हैं। उनके कारण चुनाव कई बार जगदानंद हार चुके हैं। अब देखिए हाजीपुर, हाजीपुर में भी उम्मीदवार का संकट है। 2019 में शिवचंद्र राम हार गए थे। अब हाजीपुर में कौन लड़ेंगे? चाचा पशुपति पारस लड़ेंगे या भतीजे चिराग पासवान आएंगे? जो भी आएंगे हेवी वेट है। और हाजीपुर पासवान फैमिली की सीट ही है। आपको पता ही है कि इसी सीट पर Guinness book of world record बना था। तो हाजीपुर में शिवचंद्र राम के अलावा कोई और उम्मीदवार है भी क्या? इस बात को तलाशा जा रहा है, तराशा जा रहा है। congress भी कभी लड़ी है, लेकिन congress के पास भी कोई पहलवान नहीं दिखता है। चलिए वैशाली सीट की बात करते हैं। देखिए वैशाली सीट पर क्या होगा? रघुवंश प्रसाद सिंह चुनाव लड़ते थे, महागठबंधन के उम्मीदवार होते थे, आरजेडी के उम्मीदवार होते थे। ब्रह्म बाबा बहुत ही साफ सुथरी छवि वाले नेता, सभी लोग चाहे विरोधी ही क्यों न हो बहुत ही इज्जत और सम्मान देते थे। लेकिन अब रघुवंश प्रसाद सिंह रहे नहीं, तो उम्मीदवार कौन होगा? देखिए यह सीट एनडीए में एलजेपी के पास जाएगी, इस बात की उम्मीद लग रही है।
या फिर भाजपा लड़ेगी? यदि यह भी मान लें तो एलजेपी में उम्मीदवारी वैशाली की जो मौजूदा सांसद हैं बीना देवी, वह पशुपति पारस के खाते से निकलकर फिर से चिराग पासवान के पास आ गई हैं। और इधर अमर पांडे की पत्नी विनीता विजय भी तैयारी कर रही है। खैर, वह एनडीए की बात हुई। तो महागठबंधन में जब रघुवंश प्रसाद सिंह नहीं है तो चुनाव कौन लड़े? क्या रामा सिंह लड़ने को तैयार होंगे? रामा सिंह की पत्नी आरजेडी की विधायक हैं, यह बात सच है। लेकिन रामा सिंह जो 2014 में वैशाली के लोजपा के सांसद थे, वे लोकसभा चुनाव लड़ने की तैयारी भी कर रहे हैं, लेकिन वे तैयारी कर रहे हैं शिवहर में। तो क्या वे शिवहर से वैशाली आ जाएंगे? इस बात की विवेचना भी की जानी है, इस बात की संभावना भी तलाशी जानी है। तो वैशाली की बात हमने कर ली। अब देखिए मुजफ्फरपुर, यह सीट भी महागठबंधन के लिए बहुत कठिन सीट है। 2019 में यह सीट वीआईपी को दे दी गई थी, आप लड़ लो। वीआईपी के उम्मीदवार थे जो राजभूषण निषाद, वह करीब 4 लाख मतों से चुनाव हार गए। तो राजभूषण निषाद भी बीजेपी में जा चुके हैं। तो अजय निषाद जो सांसद हैं बीजेपी के, उनके खिलाफ लड़े कौन? मुजफ्फरपुर सीट से 2014 में अखिलेश प्रसाद सिंह हार गए थे, जो congress के उम्मीदवार थे। तो यहां उम्मीदवार कहां से लाया जाए? यह सीट किसके हिस्से में जाए? आरजेडी के पास उम्मीदवार दिख नहीं रहा है, congress यह सीट लेना नहीं चाहती है, वीआईपी पार्टी अभी इधर उधर कहीं नहीं है, तो इस सीट पर कौन? देखिए, जब बात चल रही थी कि मुकेश सहनी एनडीए का हिस्सा होंगे, तो यह बात निश्चित तौर पर कही जा रही थी कि मुकेश सहनी ही मुजफ्फरपुर में एनडीए के उम्मीदवार होंगे, अजय निषाद अजय निषाद का टिकट कट जाएगा। लेकिन मुजफ्फरपुर में अभी यह संभव होता नहीं दिख रहा है, क्योंकि मुकेश सहनी न इधर हैं न उधर हैं। वैसे कल उन्होंने एक बड़ी निषाद रैली का आयोजन मुजफ्फरपुर में किया था। चलिए अब आगे बात करते हैं गोपालगंज की। गोपालगंज lalu yadav का गृह जिला, lalu yadav का घर यही है। lalu yadav फुलबरिया में जन्मे, लेकिन lalu yadav कभी भी लोकसभा या विधानसभा का चुनाव गोपालगंज से नहीं लड़े। देखिए 2009 में ना गोपालगंज रिजर्व सीट हुआ, लेकिन 2009 के पहले भी कभी lalu yadav ने गोपालगंज का रुख नहीं किया। साधु यादव भले लड़े, जीते भी। तो देखिए अब इस सीट पर उम्मीदवार कौन होगा? आलोक सुमन जेडीयू के Candidate हैं। कहा जा रहा था कि जब आलोक सुमन पार्टी के कोषाध्यक्ष भी बनाए गए जेडीयू के, उनके टिकट को लेकर भी कई तरीके की चर्चाएं होती थी। खैर छोड़िए, वो फैसला एनडीए को करना है। लेकिन गोपालगंज में महागठबंधन किसे उतारे? 2014 में यहां सुरेंद्र, 2019 में माफ कीजिएगा, यहां सुरेंद्र राम उम्मीदवार थे, भारी मतों से हारे, करीब 2 लाख से अधिक मतों से हारे, तो यहां भी उम्मीदवार का संकट है। खगड़िया, खगड़िया में क्या होगा? खगड़िया की सीट 2019 में राजद ने वीआईपी को दे दी थी, खुद मुकेश सहनी चुनाव लड़े थे, हार गए थे। तो खगड़िया में इंतजार इस बात का किया जा रहा है कि महबूब अली कैसर, जो अभी लोजपा के सांसद हैं, पशुपति पारस के साथ हैं, चिराग पासवान अपने पाले में अभी लेने को तैयार नहीं हुए हैं, तो यदि महबूब अली कैसर उन्हें टिकट नहीं मिलता है, पशुपति पारस उनके लिए सीट नहीं ले पाते हैं एनडीए में, तो महबूब अली कैसर पाला बदल सकते हैं। वैसे भी महबूब अली कैसर के बेटे आरजेडी के विधायक हैं, तो वहां इस बात का इंतजार हो रहा है। वहां देखिए आरजेडी के पुराने दबंग रणवीर यादव भी अभी जेल से बाहर आए हुए हैं, चुनाव तो नहीं लड़ सकते हैं, लेकिन किस पर दांव लगाएगी आरजेडी, यहां भी बहुत उम्मीदवार दिख नहीं रहा है। चलिए आगे हम बात करते हैं मोतिहारी की। मोतिहारी में आपको याद होगा 2019 में यह सीट महागठबंधन में रालोसपा मतलब उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी को दे दी गई थी। अखिलेश सिंह के बेटे आकाश सिंह उम्मीदवार बनाए गए थे, चुनाव हार गए थे। 2024 में कौन लड़ेगा, यह सवाल है। उम्मीदवार कौन होगा, क्योंकि एनडीए में बीजेपी के खाते की यह सीट है। तो आकाश सिंह जाहिर तौर पर अखिलेश सिंह यह कोशिश करेंगे कि वे अपने बेटे को आगे लाएं, तो आकाश सिंह को फिर मिलेगा। या फिर देखिए, जब कभी चुनाव आता है, जब कभी चुनावी चर्चा होती है, विनोद श्रीवास्तव जो मूल रूप से रहने वाले हैं वैशाली के, lalu yadav की कभी पीए हुआ करते थे, मोतिहारी से एक बार चुनाव भी लड़ा, वे दावेदार बन जाते हैं। लेकिन लड़ाई कैसे होगी, भिड़ंत कैसे होगी, इस बात पर महागठबंधन में भी समझ स्पष्ट नहीं हो पा रही है। बेतिया का भी ऐसा ही हाल है। बेतिया में भी उम्मीदवार किस जाति को बनाया जाए। 2019 में रालोसपा को सीट देकर उम्मीदवार बनाया गया था कुशवाहा जाति के नेता को, मूल रूप से नेता नहीं थे लेकिन हार गए थे। तो बेतिया में भी अब उम्मीदवार तलाशना है, यह भी एक संकट है। और देखिए मधुबनी, मधुबनी देखिए, जब तक nitish kumar महागठबंधन में थे, बहुत परेशानी थी आरजेडी के नेताओं के लिए मिथिलांचल में चुनाव लड़ना, क्योंकि nitish kumar संजय झा को लड़ाना चाहते थे दरभंगा, अब भी वे उम्मीदवार हो सकते हैं एनडीए से, तो संजय झा यदि दरभंगा लड़ते तो अब्दुल बारी सिद्दीकी का क्या होता, nitish kumar की पार्टी के ही अली अशरफ फातमी का क्या होता। याद कीजिए 2019 में मधुबनी में इसी रस्सा कस्सी में यह सीट, मधुबनी की सीट वीआईपी पार्टी को दे दी गई थी और एक बद्री पूर्वे उम्मीदवार बनाए गए थे। चुनाव बुरे तरीके से हारे, हारना भी तय हो गया था आखिरी दिन में, क्योंकि बद्री पूर्वे ने ऐसा काम कर लिया था, वे अपने समर्थकों का खर्चा तो बंद कर ही दिए थे, जो वोट आया वह तो कहिए कि चुनाव के आखिरी दिनों में मुकेश सहनी ने खुद व्यवस्था संभाल ली थी, अपना पैसा लगाया था। बद्री पूर्वे तो बिल्कुल बंद कर दिए थे। तो देखिए मधुबनी की समस्या भी है। गया में जीतन मांझी के बेटे संतोष मांझी के खिलाफ चुनाव लड़ना होगा। 2019 में स्वयं जीतन मांझी हार गए थे महागठबंधन के उम्मीदवार के तौर पर। तो देखना यह होगा कि यहां उम्मीदवार किसे बनाया जाता है। कुमार सरबजीत हैं, बिहार सरकार में मंत्री भी रहे, साफ सुथरे छवि वाले हैं, लेकिन फिर मैं उसी सवाल पर हूं कि विधायकों को बहुत अधिक मौका देने की स्थिति में न तो आरजेडी है, न जेडीयू है और न बीजेपी है। तो क्या इस बात का इंतजार किया जाएगा कि संतोष मांझी को टिकट दिया जा रहा है, जिस मौजूदा सांसद जेडीयू के सांसद को काटकर यदि वे बागी होते हैं तो उन्हें ही चुनाव लड़ा दें। देखिए अब सुपौल में, सुपौल रंजीत रंजन लड़ती थी, रंजीत रंजन राज्यसभा की सदस्य हो गई हैं छत्तीसगढ़ से congress की, तो यह सीट congress की दावेदारी की सीट है, लेकिन उम्मीदवार अभी तय होना है, उम्मीदवार मिला नहीं है। तो समझिए क्या हालात है कि चुनाव बिल्कुल करीब आ चुका है और एक लोकसभा चुनाव में तैयारी करने में कितना वक्त लगता है, लेकिन अभी उम्मीदवारों का अता पता या यूं कहें कि चश्मे से उम्मीदवार दिख भी नहीं रहे हैं दूर दूर तक। उम्मीदवार दिखेंगे, अंतिम समय में ऐसा भी आएगा जब कई लोग माल जाल लेकर पहुंचेंगे, तो आगे क्या होगा यह भी आपको हम बताएंगे। आप देखते रहिए लाइव सिटीज़ को। यदि अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल लाइव सिटीज़ को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिएगा, और यदि इस वीडियो को Facebook पेज के माध्यम से देखें तो पेज को लाइक कीजिएगा, ट्विटर पर भी हमें फॉलो कीजिए। धन्यवाद।